हेलो एब्रिवन जै स्री राम बजरंग वली की जै गूड आफ्टरनून एब्रिवन सो हम लोग राची से वापत आ चुके हैं और ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम राची और ये देखिए मेरे फ्लावर्स कितने सारे सारे फ्लावर्स खिल चुके हैं तो चलिए करते हैं आज दिन की सुरुवात इन फ्लावर्स के साथ और आब बिंटर यहां पर से पूरा में अचानक से वन बीक के बाद अचानक से ठंड बह चुकी है लेकिन सारे फ्लावर्स पूरी तरह से खिल भी गए हैं सो चलिए चलते हैं और यह देखिए तो इस तारे फ्लावर्स खिल करके बड़े बड़े हो गए अरिया हापर पिता कि तरह नहीं है के लिए क्योंकि पूसरू हो चुका है तो उसके लिए चाबल सुखाया जा रहा है और इसका पिठ्ठा बनेगा और यह देखिए मेरे सारे रिड़ फ्लावर्स और यहां पर से भी फ्लावर्स ऐसा लग रहा है कि फूलों के बगीचे में आ गई हूँ लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है यह तो मेरे ही गार्डन के फ्लावर्स है क्यूट रिड़ वाइट अंड मैरी गॉल्ड इस चावल को धूप में दूसरी जगा लाया गया है और उसे अच्छी तरह से फैलाया जा रहा है ताकि अच्छी तरीका से यह सूख जाए उसके बाद आप लोगों को पीठा भी तो खिलाना है मेरे घर में बकड़ी घुस गई है और वहां पर जाकर फस गई है अब स्या करेंगी तुम दो नो और बकड़ी चली गई विंटर के मौसम में यही एक खराबी होता है कि आसमान तो आपको जितना साफ दिखाई दे रहा है इन फैक्ट आप तारे भी देख सकते हो लेकिन यहां पर काफी अंधेरा हो गया है और यह देखे जब मैंने लाइट ओन किया तो काफी अंधेरा है तो चलीए पीते हैं बिंटर के मौसम में गर्मा गरम चाई और करते हैं ठंड का स्वाज़ाई चाई करीब वन बीग के बाद आपको बॉइलिंग टी का यह खुबसूरत सा नजारा दिखा रही हूँ आप लोग भी से बहुत मिस कर रहे होगे तो चलीए चाई को बहुत ज़्यादा बॉइल करते हैं ताकि यह कड़क बन जाए यार है गर्मा गरम चाई यह देखिए फ्रैंस यह वाले फ्लावर्स सारे सूख गया है तो चलिए इसे फेकते हैं और कुछ नए फ्लावर्स डेकुरेट करते हैं इसमें क्थाइब मौब जाएब गड़ार का करते हैं प्लावर्स अनल चाई है तो चलिए प्लावर्स यह लेखिए इस फ्लावर को मैं बाहर में खाद बनने के लिए डाल दूँदी और यहाँ पर यह सरकर पे खाद बन दूएगा इस गाजर को अच्छी तरह से पोच करके फ्रीज में रखेंगे कर्फ़सा zag के अच्छी, करैसजर बनने का Cathy को माजना का लुद्दी में मोच Кजढा बना गिन्यों में खाद दूएगा को भी खिए हमाद, अच्का, कि च fingertips से नहाँ болध यह देखिए चाय का चाय पत्ती है इसे चलिए प्लांट में देख कर आते हैं और साथ में यह देखिए तारक में दा बाहर बहुत थंद है फ्रैंस बहुत थंदा है तेकिन इसे भी प्लांट में डालना जरूरी है यह प्लांट के लिए काफी सेहत मंद होता है तो चलिए चलते हैं अब घर की और और यहां पर देखिए एक और गुद्दा होती तो फ्रैंड्स यह था मेरा आज का ब्लॉग अगर आपको ब्लॉग पसंद आता है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करियेगा दें तिल गुद नाइट एंद हैपी विंटर और करुद नाइब येगा विल झाल बीम झाल, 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 झाल